99% लोगों को पता ही नहीं है कश्मीरी मटन बनाने का तरीका। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी ओरिजिनल कश्मीरी मटन बनाने का तरीका। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। कश्मीरी मटन बनाने के लिए सबसे पहले हमें इस तरह से मटन लेना है। मटन को वॉश करके साइड में रख देंगे। अब एक मिक्सी का जार लेंगे, इसमें 15 से 20 कलियां लहसुन की लेंगे, दो अदरक के टुकड़े लेंगे और तीन हरी मिर्च लेंगे, दो हरी इलायची लेंगे। लहसुन जो हमने लिया है उसे बिना छिलकों के नहीं, छिलके समेत हमें लेना है। इसका इस तरह से दरदरा सा पेस्ट बना देना है। अब धुला हुआ मटन है तो एक बोल में हमें ले लेना है। इसमें डालेंगे हम वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, तीखे वाली हमें यूज़ करना है। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आगे मैं आपको वीडियो में बताती हूँ कब यूज़ करना है। वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार। फोर टेबल स्पून भरकर जो है तो इसमें हम ऑयल डालेंगे। सारी चीज़ों को हमने हाथों से अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसके ऊपर ढक्कन ढक कर रख देना है इसे मैरिनेशन के लिए। अब एक कुकर लेंगे, कुकर में डालेंगे सौ ग्राम ऑयल। ऑयल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। इसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले। खड़े मसाले में वन टीस्पून सौंफ, हाफ टी स्पून जो है तो ज़ीरा, तीन जो है तो दालचीनी के टुकड़े, दस काली मिर्च और पाँच लौंग डालेंगे। इसे अच्छी तरह से चटकने देंगे। तीन मीडियम साइज़ के अनियन को हमने पतला पतला चॉप कर लिया, ये भी हम डाल देंगे। अनियन को एकदम सॉफ्ट होने तक के हमें पकने देना है। देखिए यहाँ पर अनियन पाँच मिनट हो चुके थे और हल्की सॉफ्ट हो चुकी थी। अब पिसा हुआ मसाला इसमें हम डाल देंगे। देखिए ये पिसा हुआ मसाला ये डाल देंगे। इसे भी पाँच मिनट अच्छी तरह से हमने पकने देना है ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। अब ये पाँच मिनट हो चुके थे, बढ़िया तरीके से पक चुका है। इसमें डालेंगे हमारा मैरिनेट किया हुआ मटन। अब ये जो बोल है इसमें आधा गिलास वाटर मिला के हम रख देंगे ताकि सारे मसाले पानी में घुल जाए। मटन को और प्याज को अच्छी तरह से हमने मिक्स करना है और पाँच मिनट इसी तरह से अनियन में इसे पकने देना है ताकि अनियन के मॉइस्चर में और मटन के मॉइस्चर में मटन अच्छी तरह से पक जाए। देखिए कितनी अच्छी तरह से ये पक चुका है। इसमें डालेंगे हमारा आधा गिलास पानी। फिर से इसे अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लेना है।
अब इसमें डालेंगे हम वन टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। वन टेबलस्पून डालेंगे पीनट का पाउडर। हमने टू टेबल स्पून पीनट लिया, यानी फल्ली के दाने, इसे रोस्ट कर लिया, रोस्ट करके दरदरा सा कूट लिया और वो डाल देंगे। थ्री टेबल स्पून जो है तो हम डालेंगे सरसों का ऑयल। वन टेबल स्पून जो है तो धनिया पाउडर डालेंगे। इन सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरह से मिक्स करना और पका लेना है। जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जब तक कि हमें यहाँ पर खड़े रह के इसे पकाना है, ताकि मसाला नीचे लगे ना कुकर के तले को। नमक, अब इसे नमक चेक कर लेना है और 10 मिनट हमें फुल फ्लेम पर इसे पकने देना है। और वहीं पर खड़े रह के इसे मिक्स करते हुए पका लेना है, भून लेना है, ताकि कुकर के तले कोई मसाला चिपके ना। अब इसमें थोड़ा सा ऑयल सेपरेट हो चुका है तो हम एक गिलास इसमें वाटर डाल देंगे। अब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अगर आपको धनिया पत्ता, पुदीने का पत्ता इस टाइम डालना हो तो आप डाल सकते हो, ऐसे इसमें ज़रूरत नहीं होती। आप जो है तो इसका ढक्कन ढक देंगे, फुल फ्लेम पर दो सीटी लेंगे और स्लो फ्लेम पर पंद्रह मिनट पकने देंगे। टोटल बीस मिनट हो चुके थे, मटन बढ़िया तरीके से पक चुका था। तो देखिए कितना क्विक आज हमने कश्मीरी मटन बनाकर रेडी किया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। एक बार इस तरह से जो है तो कश्मीरी मटन आप ज़रूर बनाकर देखिएगा, आपके घर को सभी को पसंद आएगा। और सबसे अच्छी बात कि बहुत जल्दी बनता है क्योंकि इसे हमने कुकर में बनाया है। अब एक सर्विंग डिश लेंगे और इसमें हम सर्व करेंगे। तो लीजिए हमारा कश्मीरी लाल मटन रेडी है। I hope guys आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाला हर अमेजिंग से वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो वॉच करने के लिए शुक्रिया गाइस। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक।